Hello friends, मैं शशि daawatedost में आप सबका स्वागत करती हूँ और आज मैं लेकर आई हूँ बहुत ही आसान और जल्दी जो है आपके पास अगर समय नहीं है तो आप ये जो है बाहर से शुद्ध और अच्छा जो है घर पे जो है मिठाई आप तैयार कर सकते हैं और जन्माष्टमी भी आ रहा है तो ये ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा, बहुत ही अमेजिंग रेसिपी है। तो आज हम बनाने वाले हैं बिल्कुल नारियल के बुरादे से जो है हम peda तैयार करेंगे। तो इसमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी और कितना समय लगता है आपको मैं सारा चीज़ जो है बताती रहूँगी। तो यहाँ पर मैंने पैन रख लिया और उसके अंदर जो है एक छोटा चम्मच जो है घी डाला और चारों तरफ पैन में लगा लिया और यहाँ पर है लगभग चार पाँच टेबल स्पून बड़ा चम्मच से जो है मैंने नारियल का बुरादा ले रखा है और इसको जो है थोड़ा सा दो तीन मिनट जो है हम बिल्कुल लो मीडियम फ्लेम पे जो है हम थोड़ा सा इसे रोस्ट करेंगे, चारों तरफ से भुनेंगे। भुनने के बाद जो है इसमें जो है हम चार टेबल स्पून के जितना ही जो है इसमें हम चीनी ऐड करेंगे और चीनी के ऐड करने के साथ साथ जो है मिल्क पाउडर भी जो है हम इसमें डालेंगे ताकि जो है इसका स्वाद और थोड़ा बढ़ जाए और अच्छे से जो है इसका टेक्सचर आए और देखने में भी खूबसूरत लगे। तो मिल्क पाउडर ज़रूर इसमें ऐड कीजिएगा और बहुत ही बढ़िया और जल्दी जो है ये आपका जो है नारियल के बुरादे से जो है peda बन के तैयार हो जाता है। तो इस रेसिपी को जो है आप इस बार ट्राई कर सकते हैं, इस फेस्टिवल में ट्राई कर सकते हैं, जन्माष्टमी भी आ रही है। तो थोड़ा सा यहाँ पे आधा कप के करीब मैंने दूध ले रखा था, तो थोड़ा थोड़ा ऐड करके जो है इसे हम चारों तरफ से अच्छे से जो है मिक्स करेंगे पूरा अच्छे से। और इसे अच्छे से सारे दूध डालने के बाद इतना थिक करेंगे ताकि जो एकदम अच्छे से मावा के जैसा बिल्कुल ये तैयार हो जाए लिक्विड। और चूँकि फेस्टिवल तो इसमें मैंने थोड़ा सा जो है येलो फूड कलर जो है ऐड किया है ताकि ये हमारा peda जो है और भी ब्यूटीफुल और अच्छा दिखे। तो इस तरह से मैंने जो है थोड़ा सा येलो फूड कलर जो है यूज़ किया है। आप चाहे तो ये आप नहीं भी ऐड कर सकते हैं, ये ऑप्शनल है बिल्कुल। तो और अगर आप ये जो नॉन स्टिक पैन में मैंने ये बना रही हूँ, अगर आपके पास कोई और दूसरा पैन है उसमें भी आप बना सकते हैं। अगर चिपकता है ये टेक्सचर और जो नारियल बुरादा और ये सारी चीज़ें अगर चिपकता है तो आप जो है थोड़ा थोड़ा घी जो है ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे काफ़ी थिक हो गया है और फ्लेम को ऑफ करके दिया और ये ठंडा भी हो चुका है। तो हाथों से देखिए मैं बिल्कुल छू पा रही हूँ, इतना ठंडा हो चुका है। बिल्कुल पूरी तरह से ठंडा नहीं कर लेना ताकि हम उसको मोल्ड कर सकें। बेसिकली कहने का मतलब यही है, इतना ठंडा होना चाहिए। तो गोल करते हुए आप पेड़े का शेप में मैंने इस तरह दे दिया। डेकोरेट आप इसे जो है गार्निश किसी भी चीज़ से कर सकते हैं, केसर से कर सकते हैं, इलायची से कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे जो है आलमंड्स के जो है थोड़े से बारीक काट के और इसके ऊपर जो है पेड़े के ऊपर अच्छे से इस तरह से प्रेस करके लगा दिया है। और बहुत ही कम चीज़ों से ये देखिए आठ दस पेड़े जो है भोग लगाने इतना जितना जो है प्रसाद बिल्कुल जो है आप देखिए तैयार हो गया। सिर्फ दस से बारह मिनट में ये फ्रेंड्स ये जो है स्वीट जो है तैयार हो जाता है, वो भी बिल्कुल शुद्धता के साथ। तो I hope कि आपको जो है ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी।